सो इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम strings को डिस्कस करेंगे, ठीक है। Strings को डिटेल में डिस्कस करेंगे और स्ट्रिंग की प्रॉपर्टीज़ को एक्सप्लोर करेंगे, बिकॉज स्ट्रिंग जो है वो ओके सो स्ट्रिंग जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, because higher level programming language में स्ट्रिंग ही सब कुछ है, ठीक है। वहाँ हर चीज़ तकरीबन स्ट्रिंग में ही होती है, ठीक है। सो यहाँ पर हम एक लाइब्रेरी इंक्लूड कर लेते हैं, इंक्लूड, ठीक है, स्ट्रिंग स्ट्रिंग, ओके, स्ट्रिंग हमने यहाँ पर इंक्लूड कर ली। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक स्ट्रिंग क्रिएट करते हैं, स्ट्रिंग, ठीक है, सॉरी स्ट्रिंग, ओके, एंड मैं इसको क्या कहता हूँ, नेम, फर्स्ट नेम। सो ये फर्स्ट नेम मैंने आपको बताया था कि स्ट्रिंग जो है वो आप डबल कोट में यूज़ करेंगे। ओके, ये यहाँ पर एरर दे रहे बिकॉज यहाँ पर मुझसे स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है। So my name is Asif, okay. So ये आप देख सकते हैं कि फर्स्ट स्ट्रिंग जो है, ओके, ये स्मॉल लिखना है आपने, ठीक है, ये यहाँ पर स्ट्रिंग में स्मॉल लिखना है। सो ये स्ट्रिंग फर्स्ट नेम जो है मैंने आसिफ कर दिया, ठीक है। सो हम यहाँ पर अब आप देखें, हम इसको थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम कॉन्केटिनेशन देखते हैं, string and last name, last name जो है यहाँ पर हमने इसके अंदर डबल कोट्स में याद रखेंगे, डबल कोट्स में आप लिखेंगे, ठीक है। Okay, so here here you can see. अब जब मैं इसको कॉन्केटिनेट करूँगा, ठीक है, तो मैं सी आउट करता हूँ, ठीक है, ओके, सी आउट, ओके, यहाँ पर मैं सेमी कॉलन लगाना भूल गया हूँ। यहाँ पर मैंने इसको क्या करना है, सी आउट करना है, सी आउट एंड देन मैं यहाँ पर फर्स्ट नेम, ठीक है, प्लस लास्ट नेम। सो ये अब क्या हो रहा है कि इस इस ये जो मैंने इसमें ये नेम स्टोर किया हुआ ना, इन दोनों को कंबाइन कर देगा। और यहाँ पर मैं एंड एल, एंड एल का मतलब ये कि अब लाइन को आप यहाँ पर क्लोज कर दो, न्यू लाइन स्टार्ट कर लो, ठीक है। सो अब मैंने जब इसको रन किया तो आप ये देख सकते हैं कि ये आसिफ ताज यहाँ पर आपको ये शो हो रहा है, दिस इज़ माय नेम, ठीक है। सो ये कॉन्कैटिनेट हो रहा है, इन दोनों को मैंने एक साथ कर दिया, ठीक है। This is the one property. मैं आपको इसकी एक एक नई चीज़ ये दिखाता हूँ कि मैं यहाँ पर लेट सपोज मैं नंबर यहाँ पर एक लिखता हूँ थ्री टू और थ्री। सो आ, आपका क्या ख्याल है, आप इसको प्लस करेगा? नहीं, ये इसको प्लस नहीं करेगा, ये इसको कॉन्केटिनेट करेगा, ठीक है, आपस में मिला देगा। सो आप ये देख सकते हैं कि ये टू एंड थ्री हो गया, इसने इसको कॉन्केटिनेट किया है, इसको मिलाया है। सो ये जब आप जब आप एडवांस लेवल पे जाते हैं ना, तो वहाँ पर डिफरेंट स्ट्रिंग में आपके पास डेटा आ रहा होता है, सो आप उनको कॉन्केटिनेट करना होता है somehow depending upon your requirement, ठीक है। सो उसलिए आपको ये कॉन्सेप्ट सीखना लाजमी है। सो हम इसकी थोड़ी सी और प्रॉपर्टीज़ को एक्सप्लोर करते हैं, ठीक है। ये तो था हमारा सी आउट।
ओके, मैं इसको बैक जाता हूँ एंड जो हमने ओके आसिफ ताज, ओके मैं अब इस ये जो लास्ट स्ट्रिंग है ना मैं इसको रिमूव कर देता हूँ आसिफ, एंड मैं इसके अंदर पूरा नेम लिख देता हूँ आसिफ ताज, ठीक है। एंड यहाँ से मैं फर्स्ट नेम, ठीक है, सो इस जो स्ट्रिंग की जो लेंथ है, लेंथ है वो कितनी है, सो वो भी हम जान सकते हैं। फर्स्ट नेम डॉट लेंथ लिखेंगे, ठीक है, एंड तो वो जब मैं इसको जब मैं इसको रन करूँगा तो ये अभी आप देख सकते हैं कि इसका जो साइज़ है एट है। याद रहे कि इसका जो साइज़ है वो ज़ीरो से स्टार्ट होता है, ठीक है, zero one two three four five six seven seven, और यहाँ पर आपके पास एट शो हो रहा है बिकॉज ये okay one two three four five six seven eight nine, ठीक है, nine sorry sorry one two three four five six seven eight, ठीक है। सो ये हमेशा याद रहे कि ज़ीरो से ही शो होता है, ज़ीरो से इसकी लेंथ स्टार्ट होती है। अब मैं इसका जो साइज़ है डॉट साइज़, सो इसका आप साइज़ और लेंथ सेम ही होगी, वो भी आप प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि आप यहाँ पर कुछ अपनी वैल्यू डाल दें, या आप यहाँ पर मैं एक सी आउट ले लेता हूँ, सी आउट, ठीक है, एंड यहाँ पर मैं क्या चाहता हूँ, ये जो मेरी फर्स्ट नेम है स्ट्रिंग है, मैं इसके सिर्फ एक पोजीशन पर जाके, ये ज़ीरो पोजीशन पर ए है, वन पोजीशन पर एस है, टू पोजीशन पर आई है, ठीक है। सो यहाँ पर मैं कुछ चेंज करना चाहता हूँ या मैं सिर्फ एक एक प्रिंट करना चाहता हूँ, तो आपने ये क्या करना है, ये ब्रैकेट को यूज़ करते हुए आपने इसको पोजीशन पास कर देनी है। सो, मैंने क्या टू पोजीशन पास की यहाँ पर, तो ये मुझे आई यहाँ पर प्रिंट करके देगा, ठीक है। सो, अभी आप देख सकते हैं कि ये आई आ गया, ठीक है। एंड यहाँ पर ये इसके साथ एट भी आ रहा, तो मैं यहाँ पर एंड एल करता हूँ। एंड एल मीन्स कि लाइन को यहाँ पर एंड कर दो। So here you can see कि मुझे ए शो कर रहा है, ठीक है। अब मैं इसको सिक्स पोजीशन देता हूँ, तो सिक्स पोजीशन पर अभी देखते हैं कि हमें क्या शो करता है। सो ये सिक्स पोजीशन पे ये देखें ए शो कर रहा है। अगर मैं इसको फाइव पोजीशन देता हूँ तो ये मुझे टी शो करेगा, ठीक है। So here you can see that ये मुझे टी शो कर रहा है, ठीक है। सो सिमिलरली यहाँ पर हम इसके अंदर आ, क्या कहते हैं कुछ अपनी तरफ से दोबारा ऐड भी कर सकते हैं स्पेसिफिक पोजीशन पे, ठीक है। सो ये फर्स्ट नेम, ठीक है, यहाँ पर देखें इसके अंदर, ठीक है। अब मैं okay so here you can see that five position पर, अब पहले क्या था, फाइव पोजीशन पर आपको यहाँ पर टी शो कर रहा है, ठीक है। अब इस टी के अंदर टी को मैंने रिप्लेस कर दिया। याद रहे कि ये एक करेक्टर आप इसके अंदर पास कर सकते हैं, टी की जगह मैंने यहाँ पर जे कर दिया। Okay so here you will see that अब आपको ये टी नहीं शो करेगा, ये आपको शो करेगा जे इस टी की जगह पर, ठीक है। So here you can see that ये आपको जे शो कर रहा है। सिमिलरली अगर मैं फोर पोजीशन पर यहाँ पर, ओके सॉरी मैं इसको यहाँ से कॉपी करता हूँ एंड मैं इसको अब यहाँ पर फोर पोजीशन पर, फोर पर कुछ नहीं है सॉरी, तो मैं इसको सिक्स पोजीशन पर कर देता हूँ जे, ठीक है, और इसको जे ही रहने दो। Okay, so here you will see के अब जो हमारे पास यहाँ पर जे शो हो रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, मैं अपनी जो नेम है, ठीक है, उसको मैं प्रिंट करता हूँ तो ये चेंज शो होगा, ठीक है। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आसिफ ताज है, लेकिन यहाँ पर आसिफ जे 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 क्यों है, बिकॉज फिफ्थ पोजीशन पे मैंने एक लेटर इंसर्ट कर दिया जे, सिक्स पोजीशन पर भी मैंने लेटर इंसर्ट कर दिया J. So this is how you can play with string. इसकी आप लेंथ गेट कर सकते हैं, साइज गेट कर सकते हैं, आप स्पेसिफिक पोजीशन पर आप इसको, अगर मैं ज़ीरो पोजीशन पर यहाँ पर जे लिखूँ तो ये ए रिप्लेस हो जाएगा जे के साथ। सो यू विल सी कि यहाँ ये देखिए ये जे हो गया, ठीक है। So this is how you can play with the string. So that's it from this video. अगर आपकी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.